नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह अप्रैल गुरुवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। बजट सत्र के दूसरे चरण के आखिरी दिन गुरुवार को कांग्रेस तथा विपक्ष के कई दलों ने यहां संसद भवन परिसर से तिरंगा मार्च निकाला और कहा कि ये उनकी लोकतंत्र को बचाने और बोलने का अधिकार बरकरार रखने की लड़ाई है। लोकसभा के अनिश्चित काल के लिए स्थगित होने के बाद यहां संसद भवन परिसर में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की मूर्ति के सामने से तिरंगा मार्च निकाला गया, जिसमें कांग्रेस अध्यक्ष एवं राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस संसदीय दल की नेता सोनिया गांधी तथा विपक्षी दलों के सांसदों ने भाग लिया। मार्च में हिस्सा लेने वाले सभी सदस्य हाथों में तिरंगा लेकर यात्रा में शामिल हुए। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने गुरुवार को राष्ट्रीय राजधानी में भाजपा के चौवालीसवें स्थापना दिवस पर पार्टी मुख्यालय में पार्टी का झंडा फहराया। नड्डा ने कहा कि भाजपा एक राजनीतिक पार्टी है, लेकिन ये आज पूरे देश के कल्याण के लिए काम कर रही है। पीएम मोदी के नेतृत्व में पार्टी ने अभूतपूर्व उपलब्धियां हासिल की है। सूत्रों के मुताबिक पार्टी ने 6 अप्रैल से बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती 14 अप्रैल तक सप्ताह भर चलने वाले सामाजिक समरसता अभियान की योजना बनाई है। नड्डा ने सभी प्रदेश अध्यक्षों और पार्टी नेताओं को सामाजिक समरसता सप्ताह में भाग लेने के लिए पत्र भी लिखा है। हनुमान जन्मोत्सव के अवसर पर देश के विभिन्न राज्यों में शोभा यात्रा निकाली जा रही है। इस बीच गुजरात में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हनुमान जयंती पर बोटाद जिले के सारंगपुर मंदिर में भगवान हनुमान की चौपन फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया। इस मूर्ति के निर्माण के प्रोजेक्ट को किंग ऑफ सारंगपुर नाम दिया गया था। बजरंगबली की मूर्ति इतनी बड़ी है कि इसका वजन तीस हजार किलो है और लोग मंदिर से सात किलोमीटर दूर से ही दर्शन कर सकेंगे। आयकर विभाग की सात टीमें सुबह से जयपुर के एक बिल्डर्स ग्रुप से जुड़े हुए ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। सुबह सात बजे से शुरू हुई आयकर की छापेमारी और सर्च अभी तक जारी थी। बिल्डर्स के तीन ऑफिस में आयकर विभाग की टीम सुबह से सर्च कर रही है। आयकर विभाग के सूत्रों की माने तो कंस्ट्रक्शन कंपनी व सहयोगी कंपनी पर ये छापे की कार्रवाई की गई है। आयकर विभाग को साढ़े चार सौ करोड़ से ज्यादा की काली कमाई के दस्तावेज पकड़े जाने की जानकारी मिली है। आयकर विभाग की ओर से छापे को लेकर अभी तक किसी प्रकार की कोई जानकारी साझा नहीं की गई है। अजमेर एमडीएस यूनिवर्सिटी में गुरुवार को छात्र नेताओं के द्वारा बीएससी थर्ड ईयर बॉटनी और फिजिक्स का पेपर लीक होने के मामले में प्रदर्शन किया गया। छात्र नेताओं ने यूनिवर्सिटी में प्रदर्शन कर कुलपति को ज्ञापन दिया। ज्ञापन के जरिए पेपर आउट होने की घटनाओं को रोकने के लिए ठोस कार्यवाही करते हुए मामले में एसओजी से जांच करवाने की मांग की गई। प्रदर्शन के दौरान सिविल लाइन थाना पुलिस का जाब्ता भी तैनात रहा। झुंझुनू में रोडवेज कर्मचारियों को दो महीने से वेतन नहीं मिलने से घर चलाना मुश्किल हो गया है। चालक, परिचालक व अन्य कर्मचारियों को करीब ढाई करोड़ का वेतन बकाया चल रहा है। जिले में करीब साढ़े तीन सौ रोडवेज कर्मचारी हैं जिन्हें वेतन नहीं मिलने के कारण स्थिति विकट हो चुकी है। गत होली के त्यौहार पर भी यही स्थिति रही थी, तो अब रमजान व ईद के मौके पर भी यही हाल है। बमुश्किल एक माह का वेतन मिला है।
आरटीई बिल को लेकर चल रहा विवाद डॉक्टर और सरकार के बीच बातचीत होने के बाद खत्म हुआ ही था कि अब आरटीई यानी शिक्षा के अधिकार एक्ट को लेकर निजी स्कूल संचालक विरोध में आ गए हैं। कोटा में गुरुवार को स्कूल बंद किए गए और सभी निजी स्कूल संचालकों ने रैली निकाली। गुरुवार सुबह रैली सर्किट हाउस से कलेक्ट्रेट तक निकाली गई, जिसके बाद ज्ञापन देकर एक्ट में संशोधन की मांग की गई। स्कूल एसोसिएशन के संजय शर्मा ने बताया कि सरकार इस एक्ट में नए प्रावधान कर स्कूलों का दमन करना चाहती है। धौलपुर जिला कारागार में एनडीपीएस के मामले में जेल में बंद कैदी को कपड़े देने गए दो युवकों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जेल के गार्ड द्वारा पकड़े गए दोनों युवक एनडीपीएस के मामले में बंद कैदी को कपड़ों में सिम रखकर अंदर पहुंचाने का प्रयास कर रहे थे, जिन्हें तलाशी के दौरान जेल गार्ड ने पकड़कर कोतवाली पुलिस को सौंप दिया। कोटा शहर की विज्ञान नगर डिस्पेंसरी में आज बड़ा हादसा होने से टल गया। पुरानी बिल्डिंग में बच्चों के डॉक्टर के रूम का छत का प्लास्टर गिर गया। प्लास्टर के वजन से फॉल सीलिंग टूटकर नीचे गिर गई। जिस वक्त यह हादसा हुआ, उस दौरान रूम में कोई नहीं था। स्टाफ ने तुरंत अधिकारियों को सूचना दी। पीडब्ल्यूडी विभाग के इंजीनियर मौके पर पहुंचे। घटना गत देर रात की बताई गई है। डॉक्टर मुकेश सुवालका ने बताया कि सुबह ऑफिस पहुंचने पर कमरा खोला तो फॉल सीलिंग नीचे पड़ी हुई थी। सांसद सरस्वती ने रेल मंत्री को बताया कि सीकर का खाटू श्याम जी राजस्थान का प्रसिद्ध धार्मिक ऐतिहासिक शहर है। यहाँ हर साल लक्खी मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें हर साल लाखों की तादाद में संपूर्ण भारत व विदेश से श्रद्धालु पहुंचते हैं। इस बार मेले में 20 लाख और एक दिन में 10 लाख लोग आए। हर शनिवार और रविवार को लाखों की संख्या में लोग दूर दराज से आते हैं, इसलिए लोगों की सुविधा को देखते हुए खाटू श्याम जी को रेल मार्ग से जल्द से जल्द जोड़ा जाए। वहीं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने सांसदों को आश्वासन दिया कि खाटू श्याम जी को रेल मार्ग से जोड़ने के लिए जल्द ही सर्वे कराया जाएगा। चूरू जिले के दुधवाखारा थाना क्षेत्र में गांव सीसरला के पास गुरुवार दोपहर सालासर बालाजी के दर्शन कर वापस घर लौट रहे भादरा के श्रद्धालुओं की कार और ट्रॉले में आमने सामने की भिड़ंत हो गई। हादसे में एक महिला सहित तीन जने घायल हो गए, जिनको ढाढा टोल नाके की एम्बुलेंस से गवर्नमेंट डीबी अस्पताल पहुंचाया गया। घटना की सूचना मिलने पर दुधवाखारा थाना के एएसआई महेंद्र ने अस्पताल पहुंचकर घायलों से घटना की जानकारी ली। घायलों ने बताया कि भादरा तहसील के गडड़ा के नितेश देवी, सुरेंद्र, दीपांशु, पूजा, रेखा और किशन बुधवार शाम को अपनी कार लेकर घर से रवाना हुए थे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सक्रिय संगठन राष्ट्रीय सेवा भारती की ओर से 7 से 9 अप्रैल तक जयपुर के केशव विद्यापीठ में राष्ट्रीय सेवा संगम का आयोजन किया जाएगा। तीन दिन तक चलने वाले इस आयोजन का उद्घाटन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संचालक मोहन राव भागवत 7 अप्रैल को करेंगे, जिसमें देश भर में सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाले 1000 से ज़्यादा सेवा संगठन के 4000 से ज़्यादा प्रतिनिधि शामिल होंगे।
भारत सरकार की खेलो इंडिया योजना के तहत प्रदेश में सभी जिला खेलकूद प्रशिक्षण केंद्रों पर एक खेल तय किया गया है। इन सेंटर्स पर इस स्कीम के तहत एक प्रशिक्षक के साथ खेल उपकरण और मैदान के रखरखाव के व्यय का वहन खेलो इंडिया की तरफ से होगा। इन केंद्रों पर पुरुष व महिला की बराबर संख्या होगी। अगले साठ दिन में सभी जगह सेंटर खोलने संबंधी काम पूरा कर लिया जाएगा। झालावाड़ में क्रीड़ा परिषद की ओर से सॉफ्टबॉल का सेंटर जिला खेल स्टेडियम में खोला जाएगा। राजस्थान में ऊंट पालने पर गहलोत सरकार इनाम दे रही है। इनामी राशि के लिए प्रदेश में सत्रह हजार ऊंट पालक कतार में हैं। राज्य पशु ऊंट के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए संवेदनशील राज्य सरकार संपूर्ण प्रदेश में उष्ट संरक्षण योजना संचालित कर रही है। योजना के अंतर्गत ऊंट पालकों को सीधे ही उनके खाते में पाँच पाँच हजार रुपये की राशि हस्तांतरित की जा रही है। योजना के अंतर्गत अब तक सत्रह हजार से अधिक ऑनलाइन आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। हरियाणा में अगले साल विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा ने राज्य में सियासी दबदबे वाले चौटाला परिवार से जुड़े वोट बैंक को साधने के लिए बड़ा दाव चल दिया है। भाजपा ने स्वर्गीय चौधरी देवीलाल के पोते और भाजपा नेता आदित्य देवीलाल को हरियाणा मार्केटिंग बोर्ड का चेयरमैन बना उनका राजनीतिक कद बढ़ा दिया है। आदित्य देवीलाल सिरसा जिले के पहले ऐसे जिला अध्यक्ष और नेता हैं जिसे पार्टी ने दूसरी बार चेयरमैन बनाया है। इससे पहले वे Haryana state cooperative agriculture and rural development board limited के चेयरमैन भी रह चुके हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।